अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर में हमने diphthongs के बारे में बारे में पढ़ा था, जो कि चार diphthongs थे, आई, आई, आओ, यू. तो आज हमने JoinedDiphthongs के बारे में पढ़ना, ठीक है। ये दोनों जो थे ये फर्स्ट प्लेस में लिखे जाते थे और ये दोनों थर्ड प्लेस में, ठीक है। तो आज हमने अपना JoinedDiphthongs वाला टॉपिक क्लियर करना है। इसमें इसके उसने बताए हैं एक दो तीन चार रूल बताए हैं। बहुत इजी रूल है। सबसे इस पूरी बुक में सबसे इजी जो टॉपिक है वो है ही diphthongs का, ठीक है। तो इसमें कोई मुश्किल नहीं है। पहला रूल उसने बताया कि diphthong signs are joined to strokes when an easy joining can can be made. कि diphthongs हम लोग तब स्ट्रोक्स के साथ ज्वाइन करेंगे जब एक इजी सी ज्वाइनिंग हमारे पास बनेगी, कोई उसमें हमें रिपीट नहीं करना पड़ेगा अपना स्ट्रोक या डिफ्थोंग कोई भी, ठीक है। बहुत इजी सी ज्वाइनिंग बनेगी। जैसे कि एग्जांपल्स में है आइस। आइस में पहले हम लोगों ने आई वाला स्ट्रोक लिखना है जो कि फर्स्ट प्लेस है अबव the line, ठीक है। ये लिख के फिर एस वाला स्ट्रोक आइस, ठीक है। फिर है आइज, सिंपल वही आई वाला स्ट्रोक और जी वाला stroke above the line eyes. फिर है ड्यू, ड्यू में डी वाला, अब यू वाला स्ट्रोक है ना ये, सो you वाला डिफ्थोंग है तो ये थर्ड प्लेस पे लिखा जाएगा, ठीक है। डी का स्ट्रोक साथ में यू का डिफ्थोंग। फिर फ्यू, सिंपल एफ का स्ट्रोक और यू का डिफ्थोंग। तो इसमें बाकी एग्जांपल्स भी हैं, वो आप चेक कर लीजिएगा। सेकंड नंबर पे वो कह रहे हैं कि the sign of O is contracted in the word now. इसमें उसने क्या बताया है कि हम now word किस तरह से लिखेंगे। Now, N O W now, कि मतलब जब हम लोग नाउ में आओ वाला स्ट्रोक जो है ये हमारे पास ये वाला जो सॉरी डिफ्थोंग है ये वाला आओ का, इसको हम लोगों ने जब नाउ के साथ लिखना होगा एन वाले के साथ, तो हमने इसको हाफ कर देना है, ये वाला पार्ट इसका मिस कर देना है, इसके साथ लिखना है, ठीक है। जैसे कि एन वाला स्ट्रोक सिंपल यूं कर देना है, ठीक है, ये सही है। और अगर हम लोग एन वाला स्ट्रोक लिखें फिर वापस इसको इस तरह से करें तो ये यहाँ से कलम जो है ना हमारा पेन ये रिपीट हो रहा है, तो रिपीट नहीं होना चाहिए। सिंपल हम लोगों ने क्या करना है, एन वाला स्ट्रोक ऐसे कर देना है। अगर हम लोग इस तरह से करेंगे तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। मतलब हम लोगों ने सिर्फ नौ में सिर्फ ये वाला बाजू इसका लिखना होगा, इस साइड वाला नहीं लिखना होगा। आपको समझ आ गई होगी।
फिर थर्ड रूल क्या कह रहे हैं कि the sign of I is contracted before L M K and upward R form such phrases as, कि जब आई वाला स्ट्रोक जो है, आई का साइन ये है ना, वी वाला इस तरह का, तो जब ये वाला डिफ्थोंग जब हमारे पास L stroke, M stroke, K stroke और अपवर्ड are stroke से पहले जब हमारे पास ये आई वाला डिफ्थोंग आएगा तो उसको भी हम लोगों ने हाफ लिखना होगा। हाफ किस तरह से लिखेंगे, जैसे कि है I will, simple diphthong I और साथ में विल, एल मतलब एल की शॉर्ट फॉर्म will के लिए यूज़ होती है तो विल. जैसे कि है I am, simple इसी तरह फिर एम, I can, आई का स्ट्रोक, सॉरी I diphthong और के का स्ट्रोक I can, ठीक है। फोर्थ रूल क्या है कि the short form U is turn on its side to form the phrase, कि यू, यू वाला जो डिफ्थोंग है हमारे पास, ये यू वाला जो स्ट्रोक है, जब हमारे पास यू हम लोगों ने लिखना होगा तो उसको किस तरीके से लिखना होगा। यू लिखने के लिए अब हम लोगों ने क्या करना है, turn U from the pen's last direction, कि जब हमारी पेन्स की जो लास्ट डायरेक्शन होगी वो जहाँ पे हमारे पास ख़त्म होगी, हम लोगों ने यू को उसी डायरेक्शन में लिखना होगा। हमारे पास अगर ये है तो हम लोगों ने यू का भी इसी तरह से लिखना होगा। जैसे मिसाल में आप देखें, जैसे कि है can you, के का स्ट्रोक, के, के का स्ट्रोक सिंपल, फिर इसी डायरेक्शन में यू का स्ट्रोक, फिर what you, हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था ना कि व्हाट की जो शॉर्ट फॉर्म है वो ये है। अब इसी डायरेक्शन में व्हाट लिखना है तो नीचे इसी ही डायरेक्शन में हम लोगों ने यू को लिखना है। फिर है जैसे are you, are का स्ट्रोक और यू का स्ट्रोक, ठीक है। आर हम लोग इस डायरेक्शन में लिख रहे हैं तो हम लोगों ने अपना यू भी इसी डायरेक्शन में लिखना है, ठीक है। तो ये हमारे पास इसकी चार रूल्स थे JoinedDiphthongs के। अब नेक्स्ट है हमारे पास triphones. Triphones क्या है? Triphones ये है the combination of three vowels. जैसे नाम से पता चल रहा होगा, ट्राई, ट्राई का मतलब है थ्री, तो combination of three vowels. Diphthongs में हम लोगों ने पढ़ा था कम्बिनेशन ऑफ टू वावल्स, इसमें है कम्बिनेशन ऑफ थ्री वावल्स। या फिर दूसरी डेफिनेशन इसकी ये भी हो सकती है कि addition of one more vowel with diphthong.
कि हमारे पास जो पहले से ऑलरेडी हम लोग चार diphthongs पढ़ चुकी हैं, उसके साथ अगर हम लोग एक और डिफ्थोंग वावल ऐड कर दें तो वो triphones बन जाएगा। ठीक है, दो ये वाले हो जाएंगे और एक मज़ीद वावल ऐड करेंगे तो ये तीन बन जाएंगे। ठीक है, जैसे कि हम लोगों ने कौन कौन से वाले वावल पढ़े थे, ये, ये, ये और ये, चार वावल हम लोगों ने पढ़े थे। यहाँ पे देख लें, आई, आई, आओ, यू। और जब इसके साथ हम लोग किसी वावल को ऐड करेंगे तो हम लोग सिंपल इसको नीचे मज़ीद एक लाइन और लगा देंगे, तो ये triphones बन गया इसके साथ, इस तरह का। ठीक है, जब आई के साथ हम लोग टिक लगाएंगे तो इसको हम लोग यहाँ से इस तरह कर देंगे। ठीक है, जब इसके साथ हम लोग मज़ीद वावल को ऐड करेंगे तो इसको हम लोग अपर डायरेक्शन में यूँ कर देंगे, यहाँ पे ऐसे। जब यू के साथ हम लोग इसको ऐड करेंगे वावल को तो हम लोग यूँ यूँ कर देंगे। ठीक है, तो ये चार हमारे पास triphones बन जाते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल्स हैं बाइंग, सिंपल बी का स्ट्रोक, इंग का स्ट्रोक, बाइंग। पहले तो हमारे पास ये आ, आ, ये आ रहा है ना आई वाला स्ट्रोक, ठीक है, बाइंग। तो आई हम लोग वैसे तो पिछले लेक्चर में पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि शो नहीं करते, उसके लिए बस सिंपल इंग वाला स्ट्रोक लगा देते हैं, लेकिन हम हमारे पास डिफ्थोंग और तो डिफ्थोंग के साथ हम लोगों ने ये वाला टिक साथ में लाजमी लगाना होगा। ठीक है, तो ये बाइंग बन जाएगा। फिर है लॉयल, एल लॉयल लिखा, साथ में ये वाला आई वाला स्ट्रोक, आई वाला डिफ्थोंग और साथ में इसको यूं कर देना है लॉयल। ठीक है, फिर है पावर, पी वाला स्ट्रोक, are वाला स्ट्रोक, साथ में डिफ्थोंग कौन से आओ वाला और साथ में इसका टिक। इशूइंग, इस वाला स्ट्रोक, इंग वाला स्ट्रोक और साथ में यू का डिफ्थोंग और साथ में टिक। ठीक है, बस इसमें हम लोगों ने यही पढ़ना था JoinedDiphthongs में। इसका आप, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें। ये चार रूल हमने जॉइंट diphthongs के पढ़े कि इजी जॉइनिंग करेंगे तो हम लोग किस तरीके से लिखेंगे, नाव को किस तरीके से लिखेंगे, और जब हमारे पास वो आई आ जाएगा तो उसको हम लोग किस तरह से लिखेंगे, एल एम के और अपवर्ड are से पहले, और फिर यू को किस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। Triphones भी यही है कि डिप्थोंग के साथ मज़ीद एक और वॉवल ऐड करने को हम लोग triphones कहेंगे। कि एग्जांपल्स के थ्रू मैंने आपको बता दिए। यहाँ से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। JoinedDiphthongs. अब आप लोगों ने क्या करना है, एक्सरसाइज नंबर 19 को छोड़ के आप लोगों ने exercise number 21, 21, sorry 20 और 21 की आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लें। फिर कल हम लोग कॉन्सोनेंट एच पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।